प्राशनगर में सावन के महिने में भगवानर शिव की अराधना के महत्वा आयर्जन के रूप में कावड यात्र का आयर्जन के आगया और प्राजर के साथ निकाली गई गुरुबार को सुबह 10 वजे हजारों के संख्या में शिव भक्त महिला पुरुष और बच्चे जर्णेश्वर महादियो मंदिर पहुंचे महाँ सभी ने भगवान शिव का पूजन कर जलाब शेक किया कावड और कलश यात्रा के आयज़को करन सिह यादव, केलाज यादव, सरपंच तेज यादव, ग्राम पंजायद, नांदेल, सरपंच लाल सिह पटेल और भवरासा नगर के पारशद भादर सिह भाट्या ने कुछ पहारों से स्वादत किया इसके बाद शिव भक्तों ने जरनेश्वर, इस्ते टैकूंड से पवित्र जल भर कर कावड और कलश लेकर हरहन महादेव और बोलवं के जोश के साथ मनकामनेश्वर, मंदिर कुलाला के और कावड यात्रा शुरू की जोरान टीजे की धून पर शिव भक्त थिरकते हुए और महादेव के भशनों के साथ यात्रा में शामिल हुए स्थाने लोगों और महिलाओं ने कावड यात्रा के मार्ग पर स्टॉल लगा कर यात्रों का स्वागत किया और उन्हें स्वलपाहार प्रतान किया यात्रा जड़नेश्वर महादेव मंदिर से शुरू होकर शिवपूर बुदासा शही द्वार होते हुए मनकामनेश्वर महादेव मंदिर कुलाला पहुंचे यहां सभी ने भगवान मनकामनेश्वर का जलाबी शेक किया और यात्रा का समापन हुआ आयोजक तेज यादव ने बताया कि इस कावड और कलेश यात्र कावजन अच्छी वर्षा खुशाली और देश में शांती और सद्भावना की कामना के लिए किया गया है एस यात्रा में ग्राम कुलाला, बुदासा, जिर्वाय, पांडी, समवर्सी, किशनपुरा, नाई खेडी, देहरिया, टोखुर्द, नावदा, नांदेल, कनहरिया, समेत, अन्य घावों के ग्रामेण और अश्रतालू बड़ी संख्या में शामिल हुए आज जो कावड यात्रा निकल रही है, सभी सेत्रवाजियों की तरफ से, जन्नेसर महादेव मंदिर से, कुलाला तक, स्री मनकामनेसर मंदिर पर पहुचेगी, जिसमें गाउं कुलाला के, एवों आसपास के, बौरासा, सादीखेडा, समर्सी, कनेरिया, नांदेल, सभी गा आतार तीस्रे वर्स, कावड यात्रा निकली जा रही है, सेत्र की, उन्नति, सुक, सम्रद्धी, भगवान, सभी सेत्रवाजियों को खुस रहके, एसी मनोकामना लेकर, गाउं कुलाला के सरपन्झ, तेज यादव, द्वारा ये कावड यात्रा निकली जाती है, प्रति वर यह कावड यात्रा हम जने से जल भरकर ग्राम कुलाला में मंदकामनेशन मंदरडरी पर चढ़ते हैं और यह कावड यात्रा का तीसरा वर्ष है और यह इतने हैं लोग सामिल होते हैं? आज पास के सभी लोग है भोरासा बुदासा समवर्शी कुलाला साधी खेडा सभी जगे लगबाग फंद्रासों से दोजार लोग साथ मेरते हैं सोनकर्ष तहसल से मनोष शुकला किया रिपार्ट